कल से गायब 20 वर्षीय युवक की गन्ने के खेत में पाई गई लाश, सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच पड़ताल और कार्यवाही में जुटी। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के बहराइच जनपद से है, जहां पर विशेषगंज थाना क्षेत्र के धनुही चौकी अंतर्गत भवानीपुर बनकट के मजरा बरईपुरवा निवासी 20 वर्षीय रामसेवक पुत्र रामफेरन, जो कल दोपहर से ही किसी काम से घर से बाहर निकला था, जो लापता था और परिजन उसकी खोजबीन कर रहे थे। आज उसकी गांव के लगभग 500 मीटर दूर गन्ने के खेत में संदिग्ध अवस्था में शीशम के पेड़ से लटकती लाश पाई गई। सूचना पाकर मौके पर पहुंचकर पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भरते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। इस संबंध में थाना प्रभारी ने बताया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। वहीं घटना के बाद से ही परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। श्रावस्ती बहराइच बॉर्डर के मझवा भवानीपुर बनकट के मजरा बरईपुरवा का यह पूरा मामला है, जहां पर 20 वर्षीय राम सेवक की संदिग्ध परिस्थितियों में गन्ने के खेत में शीशम के पेड़ के पास से लाश पाई गई और सूचना पर पहुंची पुलिस ने मामले की शिनाख्त करने के साथ साथ जांच पड़ताल भी शुरू कर दी है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है और अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। थाना अध्यक्ष का कहना है कि पीएम रिपोर्ट आने के बाद मौत के कारणों का पता चल सकेगा, साथ ही अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। उत्तर प्रदेश के बहराइच जनपद से ये अहम खबर आपकी स्क्रीन पर, जहां पर कल से ही लापता 20 वर्षीय युवक का शव गांव से लगभग 500 मीटर दूर गन्ने के खेत से मिला हुआ है। जैसे ही इस घटना की जानकारी लोगों को हुई तो भारी संख्या में मौके पर लोग पहुंच गए। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए भेजा है।